नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है Class 6 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 7 उत्तम पुरुष उभयलिंग है। Easy explanation, solve book exercise इस वीडियो में आपको मिलेगी। बच्चों फटाफट से देख लीजिए, आपके जितने भी चैप्टर अपलोड हुए हैं उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। कुछ चैप्टर बीच में से छूटे हुए हैं, वो चैप्टर जल्द ही अपलोड कर दिए जाएंगे। रही बात आज के पाठ की, तो उत्तम पुरुष आपको पता होना चाहिए, हर कोई अपने आप को बेस्ट मानता है, याद रखिएगा। तो मैं को उत्तम मान लिया जाता है, मैं, और मैं की संस्कृत होती है अहम, राइट। और संस्कृत भाषा में यही उत्तम पुरुष है, याद रखना। अहम उभयलिंग का मतलब होता है दोनों लिंगों में, पुल्लिंग में भी अहम यूज होना है, स्त्रीलिंग में भी क्या यूज होना है, अहम, ठीक है। तो एक वचन में अहम होता है जिसके साथ हमेशा आमी वर्ड लगता है, और धातु पट की जुड़ जाए, गच्छ की जुड़ जाए, तर की जुड़ जाए, क्री की जुड़ जाए, पीछे आपको क्या लिखना है, आमी। अहम गच्छामि, अहम पठामि, अहम तरामी, अहम करोमि, ठीक है। अवाम द्विवचन है अवाम, जिसका मतलब होता है हम दोनों, और हम दोनों के साथ हमेशा अवाम के पहले तीन अक्षर आवे, अहम पठा, सॉरी, अवाम पठावे, अवाम गच्छावे, अवाम पूज्यावे। वयम मतलब हम सब, बहुवचन है वयम, ओके, जिसे आप इंग्लिश में वी कहते हैं। उसके बाद बहुवचन के साथ वयम में हमेशा आमय वर्ड लगता है साथ में, वयम पठामय, वयम गच्छामय, इस प्रकार से। तो अहम, अवाम और वयम, इन तीनों चीजों का ध्यान रखना है इस पाठ के अंदर। जल्दी से बताइए अहम का अर्थ क्या है? यस, मैं। और अहम के साथ क्या लगना है? मी, आमी, यानी कि गच्छामी। अवाम का मतलब क्या है? हम दोनों। और अवाम के साथ आवाम के ही पहले तीन अक्षर लगते हैं लास्ट में, आवे, यानी कि गच्छावे, पठावे, इस प्रकार से। वयम का मतलब क्या है बच्चों, जल्दी से बताइए। जी हाँ, हम सब। और इसके साथ हमेशा क्या लगना है लास्ट में? आमे। बस इतना याद रखना है कि सर्वनाम के साथ लास्ट में कौन सी धातु लगनी है, ठीक है। वही जिस तरह आप आई के साथ एम लगाते हैं और वी के साथ आर लगाते हैं, यू के साथ आर लगाते हैं, बस ऐसे ही करना, सिंपल सी बात है। आइए अब अनुवाद देख लेते हैं। अहम गच्छामि, अहम का मतलब मैंने बता दिया मैं, गच्छामि का मतलब जाता हूँ। अवाम गच्छावे, हम दो जाते हैं। वयम गच्छामे, हम सब जाते हैं। अहम पूजयामि, मैं पूजा करती हूँ। अवाम पूजयावे, हम दोनों पूजा करते हैं। वयम पूजयामे, हम सब पूजा करती हैं। अब चाहे वो लड़कियों के लिए आए चाहे लड़कों के लिए आए, बस आपको वयम का ध्यान रखना है, ठीक है। अगर फोटो बनी हो तो आप उसके अकॉर्डिंग ही करेंगे।
नेक्स्ट, अहम अस्मि। अहम क्या अस्मि, अब नीचे लिखा है अहम बालक अस्मि, मैं बालक हूँ। अवाम स्वै, क्या? अवाम बालकौ स्वै, हम दोनों बालक हैं। वयम स्मै, वयम बालकाः स्मै, हम सब बालक हैं। फिर अहम बालिका अस्मि, बोलिए मेरे साथ, मैं बालिका हूँ। आवाम बालिके स्वै, हम दोनों बालिकाएं हैं। वयम बालिकाः स्मै, यानी कि हम सब बालिकाएं हैं। चलिए अब उत्तम पुरुष एक वचन फटाफट से, अहम बालिका अस्मि, फटाफट से बताइए क्या होगा इसका। अहम का मतलब पता है आपको, मैं, बालिका का भी पता है, अस्मि का पता हूँ, मैं बालिका हूँ। अहम खदामी, मैं खाती हूँ। अहम बालय अस्मि, मैं बालक हूँ। अहम जिगरामी, मैं सूंघता हूँ। अहम कन्या अस्मि, मैं कन्या हूँ। अहम लिखामी, मैं लिखती हूँ। अब बात करेंगे उत्तम पुरुष द्विवचन की, और उत्तम पुरुष द्विवचन में मैंने आपको बताया अवाम के साथ क्या आता है, आव है। अवाम खगौ स्व, हम दोनों पक्षी हैं। अवाम उत्पतावै, हम दोनों उड़ते हैं। अवाम धावकौ स्व, हम दोनों धावक हैं, यानी कि दौड़ने वाले जो होते हैं, ठीक है। और अवाम धवावै, हम दोनों दौड़ते हैं। अवाम कन्या स्व, हम दोनों कन्याएं हैं। अवाम खिलावै, हम दोनों खेलती हैं, राइट। उत्तम पुरुष बहुवचन में आ जाइए, जिसमें क्या लगता है बच्चों, वयम, और वयम के साथ क्या लगनी है धातु, आमै। तो वयम सैनिकस्मै, हम सब सैनिक हैं। वयम रक्षा में, हम सब रक्षा करते हैं। वयम तर्कस्मै, बच्चे इसमें में कंफ्यूज हो जाते हैं कि आपने तो बोला था कि आमै लगता है, तो बेटा जी ये तो अस्ति, अस की धातु है, और अस्ति स्थ संति, असी स्थ स्थ और अस्मि स्व स्मै, इसलिए वयम के साथ स्मै आया, ठीक है। तो हम सब, हम सब तैराकी हैं, जो तैरने वाले तैराक होते हैं, ठीक है। वयम तरामै, हम सब तैरते हैं। वयम पिकास्मै, हम सब कोयले हैं। वयम मधुरम गायामै, हम सब मीठा गाती हैं। Choose the correct answer from the option and filling in the blank. अब बताइए फटाफट से मैं कौन सा ऑप्शन चूज करती है अहम के साथ, मी वाला ही तो करती। तो अहम छात्रा अस्मि, मैं छात्रा हूँ। अवाम, अवाम के साथ बच्चों को सिखाई दिया है, अवाम कितने लोगों के लिए आता है, दो लोगों के लिए, तो दो लोगों के लिए द्विवचन वानरऊ लगता है, हम दोनों बंदर हैं, अवाम वानरऊ स्व, ठीक है। वयम गायिका, अब हम सब गायक हैं, तो वयम के साथ क्या आता है, स्मै, ठीक है। वयम हम सब करते हैं, कुर्मे, ठीक है। अहम करोमि, मैं करता हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। आज बेटा जी आपकी वर्कशीट मैंने इस वीडियो में आपको नहीं दी है, क्योंकि अगर आपको डिमांड होगी तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बताएंगे कि इसी चैप्टर की वर्कशीट अपलोड कर दीजिए, या फिर इस चैप्टर के बाद और इसके अगले चैप्टर के बाद कोई प्रश्न पत्र आ रहा है तो आप वो बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि आपको चाहिए तो मैं अपलोड करूंगी। और उसके बाद मॉडल टेस्ट पेपर आ रहा है, अगर वो आपको चाहिए तो भी आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगी। क्वेश्चन नंबर टू, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है और बच्चे एक मिनट का वीडियो सुनकर फटाफट से भाग भाग जाते हैं, एक मिनट का वीडियो भी नहीं सुनते हैं आप पूरा, बस अपने स्क्रीनशॉट लेते हैं और भाग जाते हैं। तो जब टीचर ने इतनी मेहनत से चैप्टर समझाया, कम से कम पूरा वीडियो तो सुन लिया कीजिए। मंजुषा में दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। फटाई फटाफट बताइए आप, क्योंकि आपने तो आप पीछे भी पढ़ा था एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, यानी कि आपने प्रथम पुरुष भी पढ़ा हुआ है, मध्यम भी पढ़ा हुआ है, आज उत्तम पढ़ा है। तो प्रथम पुरुष में आपने क्या पढ़ा था? स तौ ते, राइट। और मध्यम पुरुष में त्वम युवाम यूयम, त्वम के साथ हमेशा सी लगता है, तो त्वम क्या है? सी, तुम कौन हो, तो मैंने सी के साथ त्वम लगा दिया। अब त्वम के बाद क्या आता है द्विवचन में? तुम दोनों कौन हो? युवाम कौ स्थ, तुम सब कौन हो? यूयम के स्थ। आज मैंने आपको पढ़ाया अस्मि किसके साथ लगता है? अहम के साथ, तो अहम अध्यापिका अस्मि, अवाम छात्रौ स्व, वयम अपि छात्रा स्म। ठीक है, करेक्ट द अंडरलाइन वर्ड्स ठीक करने हैं। अब आपको पता ही है अवाम के साथ क्या लगना है, आवे, तो आपने नृत्यामी वर्ड को हटा के नृत्य वर्ड तो ले लिया और आव का आवे ले लिया। ठीक है, वयम तर्क स्व, अब वयम के साथ स्मय आता है तो स्मय लगा दिया। अहम गायिका स्मय, तो अहम गायिका अस्मि, अवाम जशावे, वयम छात्रा स्मय। फोर्थ क्वेश्चन है, क्री धातु का प्रयोग कर दिया, अब धाव का यूज अवाम के साथ करना है। अवाम धावावे, वयम खादाम में, अहम छात्र अस्मि, अवाम चित्रम रचावे, वयम धावका स्मय। क्लियर हो गया होगा आई थिंक सो, क्योंकि जिस तरह मैंने आपको पढ़ा दिया है चैप्टर, मुझे नहीं लगता बच्चा एक भी गलती करके आएगा पेपर में। सेल्फ असेसमेंट, क्योंकि ऊपर के क्वेश्चन जो हैं वो तो आपको कलर भरने हैं। प्रथम पुरुष के पदों को लाल रंग से भर देना। प्रथम पुरुष पता है आपको कौन सा होता है? अभी मैंने जो बताया आपको अस्ति स्तः संति वाला, तो स्तः वर्ड को आप रेड कलर से कर देंगे, जो सेकंड में आ रहा है स्तः वर्ड सेकंड लाइन में। उसी प्रकार से मध्यम पुरुष यानी कि त्वम युवाम यूयम वाली लाइन, त्वम के साथ सी लगता है, पच्चीस को आप किस कलर से कर देंगे? भूरे रंग से, ठीक है, ब्राउन कलर से। और उत्तम पुरुष के पद जो आज आपने पढ़े है करोमी, तो इसको आप पीले रंग से भर देंगे। तो इसी प्रकार तीनों लाइनों को आपको भरना है। धातुओं के लट लकार के रूप एक भीति पत्रिका क्लास के लिए बना लीजिएगा, उस पर लिख दीजिएगा। Self assessment, complete the following table. अब यहाँ पर तो धातुओं के रूप ही पूरे करने थे, तो वो मैंने आपको पूरे करके दे दिए। वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस हैं। आपके पड़ोस में एक वृद्ध महिला अकेली रहती है, बहुत बीमार है, आपको ये अपनी सेविका से पता चलता है यानी कि नौकरानी से, तो आप क्या क्या करेंगे? जो करेंगे उसके आगे हाँ लिख देना, जो नहीं करेंगे उसके आगे ना लिख देना। सेविका को किसी को बीमारी की बातें ना करने को कहेंगे ना।
स्वयं जाकर वृद्धा का हाल पूछेंगे, उन्हें चिकित्सक के पास ले जाएंगे? यस। केवल फोन पे वृद्धा का हाल चाल पूछेंगे? ना, वो तो खुद ही बीमार है, फोन क्या उठाएगी आपका, राइट। बस यहाँ पर आपका चैप्टर सेवन हुआ कंप्लीट। चैप्टर एट भी आपको जल्दी मिलेगा और इस चैप्टर की वर्कशीट चाहिए या नहीं वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक ज़रूर करके जाएंगे, शेयर तो अपने दोस्तों के साथ करना आपका फर्ज बनता है। बाकी कमेंट कर दीजिएगा वीडियो समझ में आया है या नहीं। और दिव्यम संस्कृत पाठ्यपुस्तक Class 6 के चैप्टर की प्लेलिस्ट का लिंक, सेवन की प्लेलिस्ट का लिंक और एट की प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। जो चैप्टर नहीं होगा उसके लिए कमेंट कर सकते हैं। Good bye.